नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज 11 जनवरी 2024 है और दोस्तों Polycab India लिमिटेड के शेयर्स में इस समय ज़बरदस्त गिरावट का दौर चल रहा है। दोस्तों, आज 11 जनवरी को Polycab India का share लगभग 22 परसेंट से अधिक टूट करके पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है। तो दोस्तों, इसके पीछे इनकम टैक्स विभाग द्वारा एक हज़ार करोड़ की हेराफेरी जो पिछले दिनों इसमें सर्च हुई थी, उसके बाद से ये निष्कर्ष निकल करके सामने आया है, जिससे आज Polycab India के शेयर्स में ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिल रही है। जबकि कुछ खबरें कल यानी कि 10 जनवरी 2024 को भी मीडिया में आ गई थी कि लगभग 200 करोड़ का टैक्स इनके ऊपर निकल रहा है, जो कि कई खबरों को देखते हुए एक्सचेंजों ने Polycab India लिमिटेड को ये लिखित सूचना दी थी कि वो बताएँ कि जो इस समय मीडिया में खबरें चल रही हैं 200 करोड़ के लगभग जो पेनाल्टी आ सकती है, उसके पीछे क्या news सही है। लेकिन उसको दोस्तों Polycab India ने कल इस बात का खंडन कर दिया कि उनके पास ऐसी कोई सूचना अभी तक नहीं है। तो इस तरह से वो खबर भी थोड़ा सच्ची नहीं लग रही थी। लेकिन दोस्तों आज तो फिर से एक इनकम टैक्स विभाग ने भी अब बयान जारी कर दिया है, जिसमें लगभग एक हज़ार करोड़ रुपए के हेरा फेरी का पता चला है। तो दोस्तों इस संबंध में भी जो आज कई समाचार पत्रों में खबरें छप गई हैं Polycab के एक हज़ार करोड़ रुपए के हेरा फेरी का, उसके संबंध में फिर से Polycab India लिमिटेड को एक्सचेंज जो ने सूचना के माध्यम से पूछा है कि आखिरकार ये कहाँ तक सही है। लेकिन दोस्तों अभी तक Polycab India की तरफ से ऐसी कोई खबर नहीं दी गई है। दोस्तों जैसा कि अभी 22 दिसंबर 2023 को इनकम टैक्स विभाग ने Polycab के लगभग 50 से अधिक ठिकानों पर छापेमारी की थी। उनमें से मुख्य रूप से मुंबई, पुणे, औरंगाबाद, नासिक जो कि महाराष्ट्र में है, दमन, हलोल और गुजरात सहित दिल्ली के कई ठिकानों पर छापा मारा गया था और कई अफसरों के घरों पर भी छापे मारे गए थे। तो इस तरह से अब Income Tax deptt ने छापे को लेकर के बयान जारी किया है, प्रेस रिलीज़ भी जारी की है, जिसमें इस छापेमारी में टैक्स विभाग को एक हज़ार करोड़ रुपए के नकद सेल्स का पता चला है, जिसका कि कोई हिसाब किताब खातों में दर्ज नहीं किया गया है। साथ ही टैक्स विभाग ने बताया कि उसे इस बात के भी सबूत मिले हैं कि एक डिस्ट्रीब्यूटर ने कच्चे माल की खरीदारी के लिए कंपनी की ओर से नकद में 400 करोड़ रुपए का भुगतान किया है, जिसे दोस्तों विभाग ने जब्त कर लिया है। तो ये कई खबरें इस समय polycab के लिए ठीक नहीं चल रही हैं। Income Tax विभाग एक तरफ से हेरा फेरी का आरोप लगा रहा है और कंपनी की तरफ से अभी कोई संतोषजनक जवाब नहीं आ रहा है। तो इन सब के चलते दोस्तों आज Polycab India का शेयर्स इंट्राडे में लगभग 22 परसेंट से अधिक टूट गया था और अभी भी लगभग 19 परसेंट टूटा हुआ नज़र आ रहा है, जबकि आज 11 जनवरी 2024 को एक बजकर सत्रह मिनट दोपहर के हो रहे हैं और इसमें अभी भी 19 परसेंट की ज़बरदस्त गिरावट देखी जा रही है। इसका share तीन हज़ार नौ सौ बयासी रुपये पच्चीस पैसे पर आ चुका है, जबकि इसका आज लो तीन हज़ार आठ सौ एक रुपये तक खिसक गया था, जो कि बाईस परसेंट से ऊपर की गिरावट एक दिन में दर्शा रही है। तो ज़बरदस्त गिरावट का दौर इस समय चल रहा है polycab के शेयर्स में। आप इंट्राडे का भी चार्ट दे सकते हैं कि सुबह से ही इसमें बिकवाली का दौर चल रहा है। आप शेयर्स में थोड़ा ट्रेडिंग ज़रूर हो रही है, क्योंकि इसमें जो लोअर सर्किट थे वो अब थोड़ा ख़त्म हो चुके हैं, क्योंकि इतना share टूट चुका है, लोग अब खरीद बिक्री कर रहे हैं। इसी संबंध में दोस्तों लगभग दस बजकर बारह मिनट पर सवेरे polycab के शेयर्स की जो ट्रेडिंग तीन हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये के पास में थी, उसमें एक ज़बरदस्त वॉल्यूम वहाँ पर देखने को मिला है और दोस्तों वो 20 lakh shares change in hands हुए हैं। तो इन सबको देखते हुए ज़बरदस्त वॉल्यूम इस समय काउंटर्स पर देखा जा रहा है। साथ ही दोस्तों सात लाख का इनका एक मंथ का डेली एवरेज है।
शेयर्स ट्रेडिंग का और 20 लाख शेयर्स का मात्र सवा दस बजे तक सवेरे ही शेयरों की ट्रेडिंग एनएससी पर हो चुकी है। तो ज़बरदस्त इस समय बाइंग और सेलिंग का दौर चल रहा है। कुछ लोग माल बटोर रहे हैं कि इतना share गिर गया, कुछ लोग माल अपना निकालने की कोशिश में हैं। तो दोस्तों, यदि इसका हम चार्ट देखें जो पिछले लगभग चार साल का डाटा मैंने निकाला हुआ है चार्ट सामने, आप देखेंगे कि जब लॉकडाउन लगा था 2020 में, तब से लेकर के और अभी तक इसमें ज़बरदस्त तेज़ी थी पिछले हफ्ते तक। और जब मतलब इसका पिछले 22 दिसंबर को जब Income Tax ने छापा मारा था, वहाँ तक तो ज़बरदस्त तेज़ी थी। फिर थोड़ा इसमें गिरावट का रुख बना और दोस्तों गिरावट का रुख बनते बनते आज इसमें ज़बरदस्त गिरावट रही। आप यदि 52 वीक्स हाई जाने तो 12 दिसंबर 2023 को बना था 5733 का और 52 वीक्स लो 10 जनवरी 2023 को 2630 का। इस तरह से अब बिल्कुल ये 52 वीक्स हाई और लो के बिल्कुल मिडिल में आ चुका है। तो अब इसमें जो आगे गिरावट का माहौल बना हुआ है, तो ये गिरावट दोस्तों अभी घबराहटपूर्ण बिकवाली चलती रहेगी और ये उम्मीद की जा रही है कि ये अपने 52 वीक्स लो के आसपास तक खिसक सकता है। और दोस्तों जहाँ तक पर तगड़ा सपोर्ट मिलेगा वो 2800 की लेवल पर Polycab India के शेयर्स में मिल सकता है। तो दोस्तों तीन हज़ार से लेकर के अट्ठाईस सौ के बीच में ही माल बटोरें, अभी इस share से दूरी बना करके रखें कि अभी Income Tax और कंपनी की तरफ से और क्या-क्या सूचनाएँ मिलती हैं, साथ ही क्यू थ्री का रिजल्ट्स कैसा रह सकता है, इन सबको ध्यान में रख करके ही polycab में अगला निवेश करें। और हो सके यदि इसमें थोड़ा बाउंस बैक आ जाए तो यदि होल्डिंग है तो थोड़ा माल निकालने की भी कोशिश करें, क्योंकि इसमें अब ज़्यादा जल्दी तेज़ी आने की उम्मीद कम दिख रही है। तो दोस्तों शॉर्ट टर्म के लिए थोड़ा अभी वेट कर लें शेयर्स में और गिरावट का, तब माल उठाइएगा। और दोस्तों शॉर्ट टर्म में माल उठा करके अधिक से अधिक पैसे कमाएं। ये दोस्तों मेरी तरफ से आप सभी को शुभकामनाएं हैं कि Polycab India के share से अधिक से अधिक लाभ कमाएं और आपके पैसे की वैल्यू कई गुना आगे बढ़े। दोस्तों ये शुभकामनाओं के साथ इस video को लाइक ज़रूर कर दें, share भी कर दें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।